हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर और आज मेरे साथ कुछ खास मेहमान यानी अपकमिंग फिल्म shiv shastri balboa की स्टार कास्ट है। तो आइए सबसे पहले आपको इंट्रोड्यूस करवा देते हैं the one and only anupam kher हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे इस फिल्म को लेकर। हमारे साथ नरगिस फाखरी हैं, हमारे साथ शारिब हाशमी हैं और इसके साथ ही साथ डायरेक्टर इस फिल्म के हमारे साथ हैं अजयन वेणुगोपाल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो बहुत सारी बातें होंगी इस फिल्म को लेकर। तो देखिए, आपने फिल्म का ट्रेलर तो देख लिया, फिल्म में कहानी जितनी इंटरेस्टिंग नजर आ रही है, जब आप सिनेमा घरों में जाएंगे उसके बाद आपको समझ में आएगा कि ये पिक्चर दरअसल है क्या, इसमें कितना धमाका होने वाला है। लेकिन उस पिक्चर को बनाने में, उस फिल्म को बनाने में क्या-क्या बातें हुई, वो बात करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान है। मैं अनुपम जी आपसे शुरुआत कर रही हूँ और जो मेरा पहला सवाल है वो इस फिल्म के नाम को लेकर है, क्योंकि shiv shastri balboa रिकॉल होता है रॉकी बल्बोआ।
जी बिल्कुल।
इस फिल्म में आप सफर भी करते हैं उनसे मिलने के लिए। अब आप मिले नहीं मिले तो फिल्म देखने के बाद पता चलेगा, उस सस्पेंस को छोड़ देते हैं, लेकिन रियल लाइफ में क्या आपकी मुलाकात हुई है?
नहीं, मेरी रियल, हाँ मैंने एक अवार्ड फंक्शन में उनको देखा है, मगर मिला मुलाकात नहीं हुई है। बट फिल्म में वो रॉकी बेलबोआ को मिलने नहीं जा रहे हैं।
हम्म
फिल्म में वो अब because retire हो गए हैं और अपने बेटे के पास रहने जा रहे हैं और कोई उनका है नहीं, बेटे बेटा उनका ओहायो में रहता है। और जैसा कि आपके rajatsharma जी ने इंट्रोड्यूस किया है इस फिल्म को, इसलिए हम, हम IndiaTV में ये बताना ज़रूरी है <laughs> कि अजयन जी ने जब ये स्क्रिप्ट मुझे भेजा था तो उसमें मैंने पढ़ा कि Rajat Sharma is talking about it. ऐसे rajatsharma, तो मैंने उनको फ़ोन किया, मैंने कहा कौन से IndiaTV? कहते हैं हाँ। तो मैंने कहा वो हो सकते हैं, वो कहते हैं वो हो सकते हैं फिल्म में। मैंने कहा मैं कोशिश करता हूँ। But the film is also about inspiration की फिल्म है। uh, हम आमतौर पर साठ साल की उम्र के बाद लोगों को फिक्स कर देते हैं कि रिटायर हो गए हैं, इनका कुछ होना नहीं है। और फिर मैं इसको हमेशा ऐसे डिस्क्राइब करता हूँ, it's a happy film about unhappy people, unhappy situations, people are very happy. और uh, बहुत अच्छी है। कल हमने स्क्रीनिंग की इसकी यहाँ पर दिल्ली में, एक अकेली स्क्रीनिंग है, इसके बाद हम सीधा थिएटर में लगा रहे हैं। जो लोगों का रिस्पांस हमें मिला वो बहुत ही कमाल का रिस्पांस मिला। और ऐसे हमारे जान पहचान के सारे लोग नहीं थे, कुछ हमने रेगुलर थिएटर को उसको बुलाया, उन्होंने फिल्म देखी, वो बाहर खुश होकर निकले। जब इंसान खुश होकर बाहर निकलता है तो वो फिल्म का कहीं ना कहीं कोई ना कोई अंश उनके साथ जुड़ गया है। इस फिल्म में बहुत सारे लोगों को अपनी खुद की ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी में नज़र आएगी।
हम्म चूंकि आपने जिक्र किया रजत जी का, तो हमने उन्हें इंटरव्यूज करते हुए, आपकी अदालत करते हुए देखा है। फिल्म में आपने उनको लिया है, फिल्म में शुरुआत उनके ही डायलॉग से हो रही है, तो
शुरुआत फिल्म की और अंत फिल्म का उन्हीं के साथ होता है।
तो ये कितना चैलेंज चैलेंजिंग रहा, कैसे मनाया आपने उनको?
नहीं, हमारे मित्र हैं, उन्होंने ज़्यादा इसमें जद्दोजहद नहीं करने दी मुझे। आ, म्यूचुअल रिस्पेक्ट है एक दूसरे के बारे में। उन वो जानते हैं कि मैं बिना किसी बात के उनको मैं तंग नहीं करूँगा, बट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था उसका एक सपना है मेरे कैरेक्टर का, शिव शास्त्री का, जो कि अपने मोहल्ले में, अपने एरिया में एक बॉक्सिंग क्लब चलाते हैं, इसलिए उनको शिव शास्त्री बेलबोआ बोलते हैं। तो वो आ, उनका इंटरव्यू एक होता है और वो रजत जी उनको बोलते हैं कि आपका हम इंटरव्यू तब चलाएंगे जब आप फिलाडेल्फिया में रॉकी स्टेप्स पर अपना वीडियो भेजेंगे। तो हमारे फिल्म की शुरुआत एक बहुत ही अहम किरदार से होनी थी, एक बहुत ही जो जाने पहचाने जर्नलिस्ट हैं, मीडिया टाइकून हैं, उनसे होनी थी।
हम्म।
और अंत में भी फिल्म के वही डिक्लेयर करते हैं जो थीम का प्ले है।
हम्म।
मैंने कल रजत जी को मुझे मिले थे, उन्होंने फिल्म देखी कल, बहुत अच्छी लगी। पहली बात तो बहुत बहुत धन्यवाद उनका। और मैंने उनसे एक बात कही कि खुद का रोल करना, अपना ही रोल करना, अपनी एक्टिंग करना सबसे मुश्किल होता है।
हम्म।
Because मुझसे कोई कहे कि आपको अनुपम खेर का रोल करना है, अब मेरे तो पचास हज़ार फैसेट्स हैं, मतलब मैं भी हूँ, वो भी हूँ, वो भी हूँ, but he did it a very good job. और फिर उन्होंने मेरे कान में फुसकुराया, ठीक ही किया मैंने। मैंने कहा नहीं ठीक नहीं किया आपने, बहुत अच्छा किया है।
नरगिस, अगर आपके कैरेक्टर की बात करें इस फिल्म में, चूंकि जैसा अभी अनुपम जी बता रहे थे कि ये फिल्म अनहैप्पी लोगों की हैप्पी स्टोरी है, तो इस फिल्म में आपका कौन सा कलर हमें देखने को मिलेगा, आपका रोल कैसा है, ये दर्शकों को बताइए।
So how was my role, or how was it?
Yeah, what color, what color of your persona will they get to see you?
What? I have many different colors in my toolkit and in myself. So you see many colors. But my character's name is Sia, and she's a, a fun-loving, bubbly, independent girl, half Indian, half American. And in this film, she is dating this lovely character, <laughs> Cinnamon Singh.
Cinnamon Singh,
And together we go on this, uh, adventure with Shiv Shastri Balboa. Can I, the tongue twister?
No, you said, you said it very nice.
<laughs> Shiv Shastri Balboa and Elsa.
Shastri Balboa and Elsa.
And we go on this wonderful adventure of lots of laughter, tears, uh, all sorts of emotions. Uh, this film is absolutely beautiful, so relatable, so ori- original, and yeah, what else can I say?
<laughs> चलिए, इतना ही, इतना ही।
खुश हो गए हम सब वैसे ही।
<laughs>
We are happy to whatever you said.
जब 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 Film की बात चल रही है, चेहरे पर मुस्कुराहट है, इतना ही फिल्म के लिए बताने के लिए काफी है।
Yeah.
शारिब, आप तो ओटीटी पर भी छाए रहते हैं, आपका रोल चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, वो धमाका करता ही है।
Thank you.
अगर हम इस फिल्म की बात करें तो इसमें शारिब को हम कैसे देखेंगे, कौन सा वाला उसका रूप हमें देखने को मिलेगा?
अरे शुक्रिया। आ, इस फिल्म में बड़ा प्यारा रूप है मेरा। सिनेमन, एक तो नाम ही इतना प्यारा है, सिनेमन सिंह, क्योंकि वो हनी सिंह का फ़ैन है, तो इसलिए उसने अपना नाम जैसे हनी सिंह वैसे सिनेमन सिंह।
Hmm.
और ऊपर से इतनी खूबसूरत गर्लफ्रेंड, मैं फिल्म के अंदर इनको कहता हूँ she is my Nicole Kidman.
Hmm.
तो आ, दोनों में प्यार है, पर जो है पेरेंट्स जो है बीच में आड़े आ रहे हैं, तो किस तरीके से हम शिव शास्त्री बालबोआ और एल्सा की हेल्प लेते हैं और कैसे हम एक दूसरे के काम आते हैं, ये बहुत खूबसूरती से कहानी के अंदर पिरोया गया है।
हम्म हम्म अजन, कितना आपके लिए मुश्किल भी रहा, कैसा एक्सपीरियंस आपके लिए रहा इस फिल्म को शूट करना, इस फिल्म को डायरेक्ट करना, कैसे समेटेंगे आप शब्दों में अगर मैं आपसे पूछूं कि शूटिंग के वक्त कैसा आपको लग रहा था और अब जब आप ट्रेलर देख रहे हैं, कल स्क्रीनिंग हुई है, आपने पूरी पिक्चर देखी, तो आपको कैसा लग रहा है?
The whole process was very fun because especially I have the most amazing Anupam sir and Neena ma'am. So my job was just to show up and <laughs> turn the record button, make sure the record button is on, <laughs> go red, and that's all I did. Uh, but it was an amazing creative experience, and especially Anupam sir, throughout the process, he was not just an actor, he came in as a guide and, and a mentor, and uh, it, it was a fun creative experience. And as Anupam sir always keeps saying, you, you that comes on screen as well. Once you watch the film, you will realize that we had a lots of fun.
Anupam sir हम सबके लिए गाइडिंग लाइट थे वैसे ऑन सेट।
मैं अपने बहुत सारी फिल्मों का एक्सपीरियंस का फ़ायदा उठा रहा था, but also the story came from Ajan's personal life. Ajan बहुत सालों से, how many years you been staying in?
Almost 20 years now.
20 years से उधर रहते हैं और इनके फादर केरला में रहते हैं।
Father, yeah.
और वो जब भी न्यू जर्सी में जब पहली बार गए खासकर, तो उनको जो जो महसूस हुआ अकेलेपन, क्योंकि उनके केरला में बहुत सारे दोस्त हैं और जब यहाँ से अपने फॉरेन अब्रॉड में सेटल्ड होके लोग जाते हैं और फिर उनके पास तो कुछ नहीं करने को होता, उनका सर्कल अलग होता है, बेटा बिजी होते हैं।
Correct.
I think that was the first germ of the
Correct. That was, that inspired me to write the film. It was basically from the personal experiences, mm. especially my dad. Because when you look at West, you think about a very rosy picture, you know, bada sa ghar hai, life is good. But when you look at it from an Indian, uh, we need social network. We need the your neighbor, your friends.
hmm अच्छा, ट्रेलर में एक डायलॉग भी है आपका, उस डायलॉग में आप बोल रहे हैं कि यहाँ पर इतने सारे इंडियंस रहते हैं, कोई तो हमारी मदद करने के लिए आएगा। तो ये जो एक चार्म रहता है, खासकर अपने देश से बाहर सेटल होने का, ये चार्म रहता है और सीनियर सिटीजन जब वहाँ पर जाते हैं तो क्या मुश्किलें आती हैं, क्या ये कहानी वो भी बताएगी?
ऑफ कोर्स लोनलीनेस की कहानी है। Every character in itself is a lonely character. वो बेशक हंसते हैं, मुस्कुरा, बट फिर भी उसके बावजूद मुस्कुराते हैं, इसके बावजूद खुश रहते हैं। I think उनका कैरेक्टर लोनली है, वो सिंगर बनना चाहते हैं और पेट्रोल पंप में काम कर रहे हैं। एल्सा अकेली है, मैं अकेला हूँ, ये इंडिपेंडेंट लड़की हैं, ये डोनट्स बना के बेचती है। हमने बहुत सारे, हमने इस इलाके में शूटिंग की, वहाँ बहुत सारे हिंदुस्तानी रहते हैं। ये मेरा पर्सनल जो तजुर्बा है कि आप अपने देश से निकलकर दुनिया के किसी भी इलाके में चले जाओ, आप अपने देश को अपने मन से, दिल से नहीं निकाल सकते हैं। वो है ना वो कि फिर भी दिल है हिंदुस्तानी।
जी, हिंदुस्तान।
हिंदुस्तानी।
और हमने बहुत सारे लोगों को देखा, बहुत सारे बुज़ुर्ग लोगों को देखा, उनके पास एक सेंस ऑफ पर्पस की कमी है। तो और बड़ा अच्छा एक किस्सा होता था कि जब हम सड़कों पे बहुत शूटिंग की है हमने, तो सड़कों पे भीड़ इकट्ठी हो जाती थी हिंदुस्तानियों की, सब साउथ एशियंस की भी। तो मैं और नीना खासकर, हमारे बहुत सारे सीट सड़क पर हैं, जब वो कोई सीन करते थे तो before Arjun could say cut वो सब लोग ताली मारते थे। तो फिर इनके लिए मतलब excellent shot, okay very good very good.
Excellent shot. Excellent shot.
अब बेचारे इनको परेशानी होती थी कि वन मोर कैसे कहें। But we got lot of love from them. हम बहुत गर्मी में शूटिंग कर रहे थे, कोई भी अब हर दरवाजे खोल दिए थे सबने, आइए हमारे साथ खाना खाइए, शिकंजवी लाते थे, लस्सी लाते थे, खाना लाता था, ढोकला लाते थे, समोसा लाते थे। It was wonderful to be surrounded by those wonderful people.
Hmm Sharib, आप तो काम कर रहे थे अनुपम जी के साथ और ये तो अपने आप में एक्टिंग स्कूल हैं, तो आपने क्या सीखा? आपका एक्सपीरियंस पर्सनल कैसा रहा इनके साथ काम करके? कौन सी बारीकी है एक्टिंग की जो शारिब ने सीख ली बिना बताए?
मेरा
उससे पहले मैं बता दूं कि आज मेरे स्कूल को खुले हुए, एक्टर प्रिपेयर खुले अठारह साल हो गए हैं।
जी
अरे वाह,
आज मेरा स्कूल का बर्थडे है।
आप बताइए बर्थडे।
Congratulations once again sir for that.
आप बताइए, आप मुझे Congratulation तो करिए।
कंग्रेचुलेशन।
आप बात कर रही हैं, मतलब आप अपने सवाल के साथ जुड़ी हुई हैं।
सुन लिया, अच्छा ठीक है।
हाँ वो तो ठीक है, अब आप बताइए।
नहीं, मैंने तो बहुत कुछ सीखा और बारीकियां मैं क्या बताऊं, मतलब जो एक चीज़ मैंने सर से सीखी है ना, वो फिर से मेरे वो खड़े हुए, जो पैशन होता है ना, जो हमेशा बरकरार मतलब रखना इस उम्र में, या और मतलब हमेशा ही मैंने नहीं देखा है, जो एनर्जी होती है, जो जोश होता है, वो इतना कंटेजियस होता है कि हम पूरे सेट में वो पूरा मतलब आ, वो बिखेर देते हैं।
Oh.
हम्म
तो वो पैशन मैं चाहता हूँ कि मैं भी ताउम्र इसी पैशन को बरकरार रख सकूँ अपने अंदर। ये चीज़ सीखी है मैंने अनुपम सर से।
हम्म नरगिस, आपसे तो मैं एक पोल खुलवाना चाह रही हूँ कि सेट पे जितने भी लोग थे उनमें सबसे ज्यादा आपको किसने परेशान किया?
Who bothered you the most on the set? The dog.
The, d-, I didn't even hang out with the dog.
हमारे Oh, I'm so sorry. You had to hang out with us.
Yeah. Yeah. <laughs> Nobody bothered. It was a fantastic set.
नहीं नहीं. We were not uh, a unit where uh, we were bothering. We were just trying to focus on how to make this film brilliant.
Yeah.
Because कभी कभी लगता है कि सेट पे फन होता है तो वो फिल्म में फन नज़र नहीं आता है। सेट पे काम होना चाहिए, सेट पे सिर्फ फोकस होना चाहिए, uh, मुझे ऐसा लगता है। बट uh, और ख़ास कुछ फिल्मों के लिए तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि छोटे बजट की फिल्म है। हम क्यों हम चाहते हैं कि आपसे बात बातचीत होते रहे, ताकि फिल्म बनाना एक काम तो है ही मुश्किल, पर फिल्म से ज़्यादा उससे ज़्यादा मुश्किल है आजकल मार्केटिंग करना, लोगों को किसी तरह से थिएटर में लाना। But in spite of that I think we had a great time together working in this film. और नीना यहाँ पर नहीं है, नीना ने बहुत अच्छा काम किया है। जुगल हंसराज बहुत सालों बाद फिल्म में दिखाई देंगे मेरे बेटे के किरदार में। वो अपने न्यूयॉर्क में रहते थे, उनको मैंने खींच के बाहर निकाला, मैंने कहा चलो एक्टिंग करो, आती है। फिर थोड़ा सा उन्होंने वर्कआउट किया। It was it जो फिल्म का जो जॉय ऑफ प्रोफेशनलिज्म है वो आपको सिनेमा में नज़र आएगा।
अच्छा, ऐसे ही इंटरेस्टिंग इसका पोस्टर भी है जिसमें एक बॉडी नजर आ रही है और <laughs> आपका चेहरा है।
जी।
जब आपने वो पोस्टर जारी हुआ तो एक कमेंट भी आया था अक्षय कुमार का, उन्होंने कहा कि मैंने बॉडी बनाने के लिए तो कहा था लेकिन ऐसी बॉडी बनाने के लिए नहीं कहा था।
हम्म
हम दिखा भी रहे हैं वो पोस्टर।
जी जी
तो ये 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 किस्सा क्या था? ये ये पोस्टर का आइडिया कैसे आया?
ये आइडिया मेरा है। आ, और मैं बड़े फ़ख्र के साथ कहता हूँ, क्योंकि क्या है कि फिल्म से जुड़ी हुई चीज़ें जो हैं उसको आजकल दुनिया हज़ारों पोस्टर चल रहे हैं, उसमें हमारा पोस्टर क्यों देखे कोई? दो बुज़ुर्गों की कहानी, नीना गुप्ता में ऐसा लगता है कि अरे कहीं ऊंचाई का पोस्टर तो नहीं है, या कोई पुरानी फिल्म का कोई उनके प्ले का पोस्टर तो नहीं है। You have to सी. जैसे आज आपने ये कलर पहना है और नीना अपना हमारी नरगिस ने आते ही कहा कि बड़ा खूबसूरत कलर है, हमको तो नहीं कहा, हम सुबह से इनके हाथ घूम रहे हैं क्योंकि हम डलर कर, डल कलर लेके घूम रहे हैं।
हम्म।
तो उस तरह से टू स्टैंड आउट मैंने कहा ये ऐसा लगना चाहिए। और मेरे वर्कआउट के भी पोस्टर कुछ मैंने डाले हुए हैं, ये पोस्टर देख लीजिए, फिर हम चारों का ये जो ये वाला पोस्टर देख लीजिए, चार मायूस किस्म के लोग हैं, हाथ में हाथ में कुत्ता लेके बैठे हुए हैं। This is all important so that we distract और we attract the people to why should they watch our film.
हम्म, अच्छा, अक्षय कुमार ने जो कमेंट किया उस पर आप क्या जवाब देना चाहेंगे उन्हें, क्योंकि आपके वर्कआउट की और भी वीडियोस हम देखते हैं।
वो मेरे पीछे पड़े, देखो सबसे ज़्यादा मेरा दोस्त अनिल कपूर मेरे पीछे पड़ा था कि यार तू कुछ कर, कुछ कर, तू कुछ कर सकता है। फिर अक्षय कुमार और फिर सलमान खान, ये तीनों मेरे पीछे बड़ा मतलब प्यार से बोलते थे खेर साहब आप कर सकते हो। और जब मैंने करना शुरू कर दिया तो फिर उनको लगने लगा कि इतना क्यों कर रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं, I think वो उनका मोहब्बत, उनका प्यार है, उनकी मोहब्बत है। I think he has a great sense of humour. तो उन्होंने जैसे देखिए सर्वाइवल इंस्टिंक्ट भी है ना, ऐसा ट्वीट ना किया होता तो आज हम फिल्म shiv shastri balboa के प्रमोशन में अक्षय कुमार के ट्वीट की बात
इस बारे में बात
आपके फिटनेस की बात चल रही है तो वीडियोस देखिए हम चला भी रहे हैं, जब आप काफी मेहनत करते हैं अपने आप को फिट रखने के लिए।
कर रहे हैं। देखिए
Wow.
<laughs>
Very good.
तो चलिए, ये तो फिटनेस की बात हो गई।
This is his body of work.
Yeah, his body up.
Body of work.
ये देखो, check it out darling, oh
That's so good. I see, I see. Yeah, uh, different. I, I saw this one actually.
Sharib, इस फिल्म की जब बात हो रही है तो अभी अनुपम जी ने कहा कि लोनली लोग हैं जिनकी ये कहानी है, जो अपनी लाइफ को हैप्पी बनाना चाहते हैं।
Very good.
जब इतनी खूबसूरत गर्लफ्रेंड आपके साथ है इस फिल्म में, तो लोनलीनेस किस बात की?
जी।
कि मुझे इसने क्यों पसंद किया है।
लोनलीनेस मेरे ख्याल से <laughs> ये ये सवाल तो सबसे बड़ा सवाल है क्योंकि इतनी लीग से बढ़कर कैसे मिल गई गर्लफ्रेंड। बट <laughs> मेरे ख्याल से जब आप दूसरे देश में जाते हैं और कुछ करने की कोशिश करते हैं तो वो एक लोनलीनेस अपने देश से बिछड़ने का रहता ही है। मैं मेरे साथ में खुद पर्सनल हुआ था। मैं पहली बार एक जॉब के लिए दुबई गया था और I got my passport made for that job. एक रेडियो स्टेशन में प्रोग्रामिंग हेड के तौर पर मुझे बुलाया गया था। मैं वहाँ पहुँचा तो पता नहीं क्यों मुझे मतलब बड़ा अजीब सा लग रहा था। हर दिन काटना मुश्किल हो रहा था ना, मुझे पता नहीं कि यहाँ से अगर शॉर्टकट लेना है तो कौन सा रोड पकड़ना है, अगर किसी से बात करनी तो मैं कैसे, मतलब अगर कोई अरबी मिल जाए तो उससे कैसे बात करूँ। तो वो लैंग्वेज बैरियर और वो सारी चीज़ों से थोड़ा मैं बहुत बॉम्बे सिक हो रहा था, इंडिया सिक हो रहा था।
हम्म।
मैं एक महीना हुआ था मेरे, मैंने दोस्तों से, रिश्तेदारों से, सबसे बात कर ली और मुझे किसी ने कहा कि अगर निकलना है ना तो अभी निकल ले, अगर अटक गया तो अटक जाएगा।
ये सही बात है।
तो मैंने अगले ही दिन मैंने अपना रेजिग्नेशन दिया, सात दिन का नोटिस दिया and I was back in Bombay. और तब से मैं बहुत खुश हूँ। <laughs>
सवाल उन्होंने ये पूछा था कि ये कैसे मिल गई आप इनके
ये
हाँ।
रहते हुए।
<laughs> ये कैसे मिल गई ये सवाल बहुत, हाँ।
I think मुझे ऐसा लगता है कि कभी-कभी रिश्तों में you you are you are looking for man who will give you a sense of security emotionally.
Hmm.
I think that's why it is sometime वो गुड लुक्स कब तक रहेंगी, ऐसा मुझे लगता है। तो I think she was looking for, Siya's character was looking for somebody who will give her emotional stability.
Wait a minute, wait a minute.
Okay.
Are you talking about how we could be together and why
Yeah,
या
we would?
yeah, yeah.
Hmm.
No. I mean, he's funny.
No, he's good looking. Uh,
Women love sense of humor.
oh
that's exactly what emotional security is also.
Oh my gosh. Well, it doesn't guarantee emotional security.
point one,
Okay.
Point one.
Yeah, if you're funny. But yes, he must, he must
Okay. Two women talk
<laughs>
be, let's see, Cinnamon Singh, sense of,
about it. I am out of it.
can sing, can make you laugh,
can sing, so sense of, can make me laugh. He is running the gas station, so yes, he's stable, so that's
Yeah.
exactly.
important. And he's, and he's,
And he doesn't have parents. And for which your mother creates such a playing character in such a hangama. So, so you are part.
oh yes,
हमारा एक सीन है जिसमें इनकी मदर जो हैं वो कहती हैं कि मैं इससे तेरी शादी नहीं करना चाहती because उसके माँ बाप का कुछ पता नहीं है और हम उसके साथ रह रहे हैं एज टू स्ट्रेंजर्स, तो वो हमको माँ बाप बना के इसके घर
हम्म।
लेकर जाता हूँ इनके घर पे।
ले जाता है। That scene is one of the most hilarious scene in the film.
so funny.
अच्छा, फिल्म की ज- लगातार बात कर रहे हैं अनुपम जी, आपकी फिल्में लगातार हमें एंटरटेन करती हैं और आपके फिल्मों का सिलसिला यूँ ही जारी रहे, हम आपको काम करते देखते रहें। अभी भी आपकी रिसेंटली इतनी सारी फिल्में हैं, the vaccine war में आप नजर आएँगे, फिर मेट्रो इन डिनो और कंगना रनौत की इमरजेंसी में आप नजर आएँगे।
जी
तो आपको क्या इंस्पायर करता है, लगातार आप काम करते हैं, इतना वक्त आपको काम करते हुए आ गया, क्या आप मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि बहुत से ऐसे यंगस्टर हैं जो छोटी-छोटी चीजों में थक जाते हैं अभी से।
हाँ, मे बी उन्होंने, not that it I wish them, maybe उन्होंने ज़िंदगी उतनी नहीं देखी है। I think may be उन्होंने इतना ज़्यादा, और वो जब तक मेरी उम्र तक पहुँचेंगे तब तक हो सकता है वो वैसा सोचने लगे। इसके साथ दो फिल्में और जोड़ना चाहता हूँ, नहीं तो मेरा दोस्त सतीश कौशिक कहेगा तूने मेरी फिल्म का नाम नहीं लिया। <laughs> आ, तो उस कागज़ टू और दूसरी जो मेरी, हमने जो नेक्स्ट फिल्म प्रोड्यूस किया सिग्नेचर, वो भी बहुत अच्छी कहानी। नहीं, I think I love life, I live on a daily basis. I, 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 I think every moment is magical. The fact that we are talking to each other, whether we are talking about the film, it's, it's so wonderful to be alive. It's so wonderful to be having so much of. God has been very kind to all of us.
Means there are so many people who are worse situation than us. 0.1% come to uh, make it in this film industry, hmm. and we are in that 0.1%. We should be thankful to God. तो मैं ये पीछे ये मैं थक जाते हैं मेरी एनर्जी देख देख के। गाड़ी में भी गाड़ी में भी मैं इनको समझा रहा था क्या क्या बोलना है उधर जाके। Go on the key points, talk every time she goes away from the topic, go say talk about Shiv Shastri Balboa, talk about it is releasing on 10th of February, talk about, please go and watch about it. I
Cinema halls में वो भी।
Yeah.
cinema. I think it's we should be thanking God every single moment and say how fortunate we are. Mm. And when, because we are so fortunate, we should celebrate every single day.
हम्म, तो देखिए फिल्म आपको 10 फरवरी को देखने के लिए मिलेगी, जब आप पिक्चर हॉल में जाकर, सिनेमा हॉल में जाकर आप ये पिक्चर देख सकते हैं, फिल्म देख सकते हैं। लेकिन अभी भी आपने देखा कि जब स्टार कास्ट के अभी तीन ही लोग हमारे साथ हैं, एक डायरेक्टर हैं, अभी जब इतना मजा आया इस शो में तो फिल्म देखकर आपको कितना मजा आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ
Thank you.
Thank you.
जुड़ने के लिए और अपनी फिल्म के बारे में बताने के लिए।
बहुत
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत एनर्जी से बात करती है, मुझे वो भी अच्छा लगा।
बहुत बहुत thank you.
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया।
Super.
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।